हालो दोस्तों आज हम लोग बात करेंगे फिजेट श्पिनर्स के बारे में फिजेट श्पिनर्स ये मार्केट में एक बहुत ही पॉपिलर टार्ग बन गया था और इसको राट को गुमाते वागे आप एक बहुत ही अजीब सी चीज नोटिस करोगे कि घुमते गुमते अचानक से इसकी घुमने की डायरेक्शन आपको रिवर्स दिखने लगी ये चीज आप मॉर्निंग में ने नोटिस करोगे और इसाथ क्यूं होता है इसका एक बहुत ही इंट्रेस्टिंग एक्स्पिलेशन है ये समझाने के लिए मैं आपको एक एक एक्स आपको 15 second के बाद वो आपको ग्याए पे दिखेगा अगले 55 second के पाद जब मैं उसका फोटो की जुमना तो वो हो second end 10 पर आपको दिखेगा नेक्स time 55 second पर मैं फोटो की जुमना तो वो second end 9 पर दिखेगा ऐसे ही अगर मैं multiple photos खिषता हूँ और यह सारे photos को अगर मैं series में play गतना हूँ तो आपको ऐसा लगेगा मानो वो second hand उल्टा घुम रहा हूँ इसे stroboscopic effect कहा जाता है stroboscopic effect यानि जहां आपकी घुमतीवी चीज़ की frequency और आपकी उस चीज़ को देखने की या फोटो कीज़ने की frequency में कहीं थोड़ा समिस्मैच हो गया आपको ऐसा प्रतीत हो सकता है कि आपकी घुमतीवी चीज़ इस actual direction से उल्टी घुम देगे अब इसका fidget spinner से क्या लेना देना है वो मैं आपको दिखाता हूँ fidget spinner को जब आप रात में हुमाते हो तो आप उसे दिखते हो CFL light के अंदर CFL light ये constant on नहीं रहता है वो on off होते रहता है उसकी on off होने की frequency एतनी fast होती है कि आपके आखों को पता नहीं चलता है कि वो on off हो रहा है और अगर आप उसे किसी high speed camera में observe कर होगे तो आपको दिखेगा कि वो on off हो रहा है अब उसकी on off होने की frequency ये गुमते गुमते धीमे होरे fidget spinner की frequency से कहीं थोड़ ही mismatch होगी तो आपको ऐसा लगने लगता है कि वो fidget spinner उल्टा गुम रहा है ये चीज़ obviously morning में नहीं होती है कि कि sun CFL के तरफ on off नहीं होता है इसके continuous light गेर ते रहती है आपको ये चीज़ continuous दिख रही होती है और फिर आपको कभी ऐसा नहीं लगता कि वो उल्टा गुम रहा है